नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सबों का मेरे इस Organic green garden चैनल पर और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूँ कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। दोस्तों ये है हमारे पास marigold के पौधे और इसकी वीडियो हमने रिसेंटली आपके साथ शेयर ही किया था कि marigold के पौधे को हम कटिंग से किस तरह से ग्रो कर सकते हैं। पूरी अपडेट मैंने आपको दिखाया हुआ था और उसी की ये मदर प्लांट है। आप देख सकते हैं इसके फ्लावर्स कितने सारे खिले हुए हैं। एक बात हमें ध्यान में रखनी चाहिए कि किसी भी प्लांट को अगर हम कटिंग करते हैं तो कटिंग करने से हमारे प्लांट के लिए फ़ायदे ही हैं, क्योंकि जब हम प्लांट को कटिंग करते हैं तो साइड ब्रांचेस काफ़ी सारे डेवलप होते हैं और marigold को बहुत ही आसानी से कटिंग से इसे ग्रो किया जा सकता है। एक पौधे से कई सारे पौधे बनाया जा सकता है। और अभी आपने देखा कि किस तरह से जब हमने कटिंग किया तो इसके कितने सारे ब्रांच डेवलप हुई है, ये आप खुद देख सकते हैं। मतलब एक पौधे में इतने सारे फ्लावर्स लगे हुए हैं। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। कभी भी marigold के गोल्ड के जो पौधे हम लगाते हैं तो उसे हमें ऊपर के एरिया को हम पिंच करते हैं। जब हमारे पौधे जो है पाँच इंच के जब पौधे होते हैं तो ऊपर की अपसूट एरिया जो होती है उसे हमें कट करके हटानी होती है। अगर ऊपर के एरिया को आप कट करके हटाएंगे तो इस तरह से आपके पौधे जो है वो बुशी हो जाती है। तो नए गार्डनर के लिए ये थोड़ी सी दिक्कत है और पुराने गार्डनर के लिए तो ये प्रोसेस उन्हें पता ही होता है। तो इसी की अपडेट हमने आपको दिया था। ये आप देख सकते हैं कुछ कटिंग इसी में हमने जो ग्रो किया हुआ था वो कटिंग हमारी रह इसी में बच गई थी, बट अभी आप देख सकते हैं इसमें भी फ्लावर्स किए हुए हैं। ये सिर्फ रेत है, ये आप देख सकते हैं। इसमें किसी तरह का खाद, किसी तरह का मिट्टी या फिर कोई कंपोस्ट हमने नहीं डाली है। फिर भी आप देख सकते हैं ये कटिंग जो हमने ग्रो किया था और इस कटिंग को हम किसी दूसरे गमले में प्लांटेशन जो है नहीं कर पाया। आ, देख सकते हैं फिर भी इसमें फ्लावर्स लगे हुए हैं। तो कहने का तात्पर्य यह है कि जो सीजनल प्लांट होते हैं उन्हें खाद की उतनी रिक्वायरमेंट होती नहीं है। अगर आप उसे खाद दे दें तो थोड़ी सी वो बुशी हो जाती है, थोड़ी हेल्दी हो जाती है। बट अगर खदा खाद जो है नहीं मिले फिर भी वो फ्लावर्स करते हैं, थोड़ी बहुत फ्लावर्स जो है अच्छे खासे कर देते हैं। तो अभी देख सकते हैं ये इसकी मदर प्लांट थी दोस्तों, काफ़ी अच्छे से ये हमारी ग्रो किया हुआ है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसी प्लांट को हमने किस तरह से कटिंग के थ्रू इसे इसे जो है प्रोपोगेट किया हुआ था। चलिए, तो ये देख सकते हैं दोस्तों, ये है हमारी मदर प्लांट जो कि शुरू में जो हमने पौधा ग्रो किया हुआ था और इसी की ब्रांचेस को हमने कट करके ग्रो किया हुआ था। आप इस वीडियो पे बने रहें। चलिए मैं आपको फिर से अपडेट इसकी दिखाता हूँ कि किस तरह से इसकी ब्रांचेस को हमें लेनी है और किस तरह से कटिंग करनी है। तो इस तरह से हमने इसके हर ब्रांच को लगभग तीन से चार इंच की ब्रांच को इस तरह से कट करनी है, थोड़ी बहुत इसके पत्तों को रिमूव करनी है। इस तरह से लगभग चार इंच के ये जो ऊपर की अपसूट होती है इस तरह से आप तैयार कर सकते हैं और कटिंग करके आप सीधे रेत में लगा सकते हैं। ये है रेत, नदी की रेत जो होती है, बालू जो होती है, उसमें अगर आप लगाएंगे तो लगभग आठ से दस दिनों के अंदर में इसमें जो है जड़ निकल आती है। कुछ बारीकी बातें हमें ध्यान रखनी होती है, थोड़ी सी तिरछी कट करनी होगी। इसके लिए ये वीडियो आपको काफ़ी डिटेल के साथ देखनी होगी।
तो ये आप देख सकते हैं, ये है रेत, बिल्कुल अच्छे से आपको वॉश करनी है। वॉश करने के बाद इस तरह से होल बना करके हर कटिंग को हम एक एक करके सेट कर देंगे। ये आप देख सकते हैं, इस तरह से हमने जो है पिछले ही बार आपको वीडियो जो है काफ़ी डिटेल के साथ दिखाया हुआ था। तो इस तरह से कटिंग करके हम marigold को कटिंग के थ्रू बहुत ही आसानी से एक पौधे से कई सारे पौधे को हम प्रोपगेशन कर सकते हैं। तो इस तरह से ये आप देख सकते हैं, जितनी चाहें आप इसकी कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। अच्छे से वाटरिंग करके हम इसे शेड में रख देते हैं, छाँव वाली जगह में जहाँ खुली जगह हो, और लगभग लगभग छः से सात दिन आप इस तरह से छोड़ देंगे। आप देखेंगे बहुत ही जल्दी इसमें रूट जो है निकल आती है। इसकी कटिंग जो है आप देख सकते हैं कितने ब्रांच को हमने कट कर दिया था। इसकी मदर प्लांट है ये, जिनमें अभी आप फूल देखे हुए थे। और अभी आप देख सकते हैं ये लगभग 11 से 12 दिनों की रिजल्ट है। और चलिए मैं आपको इसकी रूट को निकाल के दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं सभी की रूट कितने अच्छे खासे जो है रूट डेवलप हो चुकी है। आप चाहे तो देसी marigold की भी कटिंग लगा सकते हैं, हाइब्रिड जो होते हैं उनके भी आप ग्रो कर सकते हैं इस मेथड से। अगर ये वीडियो आप डिटेल के साथ देखना चाहते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जा सकते हैं, इसकी वीडियो की लिंक मैं डाल दूंगा, आप उस लिंक को क्लिक करेंगे तो आप इस वीडियो को काफ़ी डिटेल के साथ देखेंगे। तो अभी आप ये देख सकते हैं इनमें कितने अच्छे से फ्लावर्स खिले हैं, इसके कितने सारे ब्रांचेज, इसकी जो डाल होती है वो कितने सारे डेवलप हुए हैं और फूलों से ये पूरी गमले जो है हमारी भर चुकी है। और कुछ इस तरह से आप भी marigold को कटिंग के थ्रू ग्रो कर सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं इसमें किसी तरह का मिट्टी हमने ऐड नहीं किया था, सिर्फ रेत है जो हमने कटिंग के समय जो यूज किया हुआ था, फिर भी देख सकते हैं इसमें फ्लावर्स आए हुए हैं। तो सीजनल फ्लावर है, फ्लावर्स प्लांट है, इनमें फूल जो है लगते ही हैं। हाँ, थोड़ी सी अगर आप खाद ऐड करते हैं, थोड़ी सी अच्छे मिट्टी पर अगर आप फोकस करेंगे तो ये पौधे काफ़ी बुशी होती है और जो आने वाले फ्यूचर में इसके फ्लावर जो है वो काफ़ी खिल के आते हैं। सो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो एक लाइक कीजिएगा, देन दोस्तों के साथ अगर आप शेयर करना चाहें तो शेयर भी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर ले ताकि इस तरह के हर अपडेट वीडियो आपको सबसे पहले आपके मोबाइल पे मिल सके। चलिए मिलते हैं फिर से किसी नई वीडियो के साथ, नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and see you and take care.